पाकिस्तान की तरफ से LOC के ऊपर कुछ मूवमेंट करने की कोशिश की गई।
LOC पर चुपचाप पहुंचे पाकिस्तानी आर्मी के 30 से 40 लोग।
जहां पर वो एक बांडीपुरा सेक्टर के आसपास वहां पर एक जगह पे ये LOC पे कुछ बंकर बनाने की कोशिश कर रहे थे।
नियंत्रण रेखा पर शुरू कर दिया कंस्ट्रक्शन। भारतीय सेना ने देखा तो कर दी फायरिंग, फिर दौड़ पड़े पाकिस्तानी।
I believe this is an absolute failure of intelligence.
Basically red flag जो ड्रिल के हिसाब से लगाया गया था उसको इग्नोर करा और जैसे ही इग्नोर करा Indian Army ने उनके ऊपर एक फायर खोला, तो उसको देख के ये 30-40 जितने भी पाकिस्तानी हैं ये उठ के वहां से भाग खड़े हुए।
बताया जा रहा है कि जिस इलाके में निर्माण किया जा रहा था वो आतंकियों की घुसपैठ की दृष्टि से अत्यंत संवेदनशील है।
पाकिस्तान पर विदेश मंत्री s jayshankar का बहुत बड़ा बयान आ गया है। पाकिस्तान के साथ बातचीत का समय खत्म हो चुका है। पाकिस्तान के हर एक्शन का जवाब हम देंगे।
I think the era of uninterrupted dialogue with Pakistan is over. Actions have consequences.
तो पाकिस्तान की जो आर्मी और इंडिया की आर्मी को कोई मैच तो नहीं है ना बिल्कुल भी।
वो कहते हैं जी एक्शंस के कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, अगर मींस के पाकिस्तान अगर कुछ कराएगा तो हम उसका जवाब देंगे।
Indian Army की तारीफ ही कर सकते हैं, पाकिस्तान आर्मी की तो बिल्कुल तारीफ के काबिल नहीं है जी। जैसे
भी पाकिस्तान का एक नजरिया रहेगा कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ LOC पे थोड़ा सा गर्मा गर्मी करते रहिए, ताकि भारत एक तो LOC की तरफ है, दूसरा बांग्लादेश की तरफ है। जैसे मैंने आपको सुबह के अपडेट में बताया कि बांग्लादेश ने काफी हद तक वहाँ, वहाँ पाकिस्तान से एमुनिशन मंगाई है। कल बड़ा एक टेढ़ा सा इंसिडेंट हुआ जिसके बारे में reporting आई है। <clears throat> पाकिस्तान की तरफ से LOC के ऊपर कुछ मूवमेंट करने की कोशिश की गई, जहां पर वो एक बांडीपुरा सेक्टर के आसपास वहां पर एक जगह पे ये LOC पे कुछ बंकर बनाने की कोशिश कर रहे थे। नाउ ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है क्योंकि LOC पे नॉर्मली इस तरह की मूवमेंट्स होती नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक, एक कहीं ना एक बैलेंस रहता है दोनों तरफ से, फायरिंग शायरिंग भी हो लेकिन ऐसे क्लोज अप्रोचेज LOC के जो बॉर्डर फेंसिंग है उसके पास नॉर्मली नहीं होती है। सो एक नई डेवलपमेंट है, इसके बारे में मैं आपसे थोड़ी सी बात करूंगा और थोड़ी सी और बा-, बात करूंगा कि भाई किस तरह से ये जो अभी इलेक्शंस आ रहे हैं, ये आ रहे हैं, उस, उसको हमको थोड़ा सा बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा। देखिए बांडीपुरा सेक्टर के आसपास यहाँ पर LOC के आसपास पाकिस्तानी एक, अ, बंकर बनाने की कोशिश कर रहे थे। इंटेलिजेंस जो आई उसके हिसाब से पता चला कि भाई 30 से 40 पाकिस्तानी वहाँ पर सोल्जर्स, अ, कंस्ट्रक्शन मटेरियल लेके उस तरफ अप्रोच कर रहे थे। जब वो वहाँ पर अप्रोच कर रहे थे हमारे को, जैसे जिस तरह से इंटेलिजेंस थी, हमारी फोर्सेज ऑलरेडी रेडी थी वहाँ पर, एंड उन्होंने उनको वार्निंग करा कि भाई इस तरफ मत आओ। एज पर जो एक अग्रीड ड्रिल है दोनों कंट्रीज के बीच में, अग्रीड ड्रिल ये कहती है कि भाई जब भी ऐसा कुछ इंसिडेंट हो तो एक रेड फ्लैग दिखाया जाता है where the other, other side is feeling threatened, and दो जो पहली साइड होती है जो एक्शन ले रही होती है उसको ये समझ में आना चाहिए कि भैया नेक्स्ट अभी एक्शन ही कुछ गोली वोली चलेगी। इसी तरह पाकिस्तानियों ने भी उसको बेसिकली रेड फ्लैग जो ड्रिल के हिसाब से लगाया गया था उसको इग्नोर करा और जैसे ही इग्नोर करा Indian Army ने उनके ऊपर एक फायर खोला। और ये नॉर्मली वार्निंग शॉट्स होते हैं, is not targeted shots, तो उनके आसपास कहीं गोली वोली चलाते हैं वो, तो उसको देख के ये 30-40 जितने भी पाकिस्तानी हैं ये उठ के वहां से भाग खड़े हुए।
ना ये चीज़ हमको बड़ा ध्यान से देखनी पड़ेगी कि भाई जे के में वैसे भी अभी इलेक्शन का टाइम है और यहाँ पर कहीं ना कहीं एक इंस्टेबिलिटी क्रिएट करने के लिए पाकिस्तानी लोग, पाकिस्तानी आर्मी, पाकिस्तानी आईएसआई और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट बहुत ट्राई और कोशिश करती रहेगी। हमारे यहाँ पर पॉलिटिशियंस भी उतने ही हैं जितने आपको समझ में आता है, क्योंकि वही पाकिस्तान का जो एक नैरेटिव है वो ही यहाँ पर वो रखना चाहते हैं। यहाँ पर जयशंकर जी ने एक दो दिन पहले एक स्टेटमेंट दिया था कि भाई the era of uninterrupted conversations with Pakistan, जहाँ पर पाकिस्तान हमको फोर्स करता था कॉन्वर्सेशन करने के लिए, वो एरा अब खत्म हो चुका है और 370 अब वापस नहीं जाएगा। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है क्योंकि जो स्टेट की जो अभी इलेक्शन चल रहे हैं वहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट के में जो खड़े हो रहे हैं लोग, स्पेशली जो फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला की पार्टी है, वो तो बोलते हैं भाई हम 370 वापस लेके आएंगे। 370 वापस ये तो ला नहीं सकते because as per the constitution जो एक सेंट्रल गवर्नमेंट ने चीज़ करी है, state governments can't overrule that and वो तो हो नहीं सकता। बट एक कहीं ना कहीं एक पाकिस्तान की तरह एक रेटरिक बनाने की ऑब्वियसली कोशिश की जा रही है, जहां पर एक एलियनेशन फैक्टर को जम्मू कश्मीर में और स्पेशली कश्मीर के एरिया के अंदर वापस लाया जाए। देखिए जम्मू रीजन में जो भी हो रहा है हमको पता है, वहाँ पर थोड़ी टेंशन है, वहाँ पर टेररिज्म के इंसिडेंट्स हैं, बट लार्जली कश्मीर के अंदर incidents are not much and things are pretty much normal. एक आधा इंसिडेंट ऑब्वियसली होता रहता है, but largely speaking Kashmir area has been rather peaceful. Now यहाँ पर अगर आप देखें इन दोनों के स्टेटमेंट, पाकिस्तान भी हमेशा बोलता है भाई आर्टिकल 370 ये वो एंड ऑल that stuff, और आ, हमारे फारूक अब्दुल्ला साहब की पार्टी भी यही चीज़ बोल रही है कि भाई आर्टिकल 370। यहाँ पर उनके साथ अलायंस पार्टनर कौन है आपको सबको पता है, ठीक है, जो यूथ आइकॉन है हमारे, वो भी इसी इसी बैंड वैगन में लगे हुए हैं और यही ढोल पीटने में आगे चल रहे हैं। देखिए Indian Army को तो सतर्क रहना ही पड़ेगा क्योंकि जितने अभी पिछले दो तीन दिनों के अगर आप इंसिडेंट देखें, एक तो दो टेररिस्ट वहाँ पर उसी एरिया के अंदर जहाँ पर अभी बांडीपुरा के एरिया के अंदर जहाँ पर अभी कंस्ट्रक्शन चल रही थी, उसी एरिया के अंदर दो टेररिस्ट भी ठोके थे रिसेंटली। उससे पहले अभी एक्चुअली कल ये हुआ था कोई तीन चार पाँच दिन पहले, कल परसों की बात है जब तीन टेररिस्ट और ठुके थे जहां पर दो इन्फिल्ट्रेशन बिड्स को फायरिंग शायरिंग कर, फायरिंग करके Indian Army ने पीछे भगाया था। तो ऐसे इनके चलते रहेंगे यहाँ पर कहीं ना कहीं, because they they are very very you know इनको बड़ा एक एक चक्कर है where they need to actually create some sort of an instability within Bharat during this election time, ताकि एक मैसेज दिया जाए कि भारत इस इस सिचुएशन के कंट्रोल में नहीं है। एक इम्तियाज अहमद करके एक बंदे को पकड़ा था रिसेंटली, जो एक बेसिकली ओ जी डब्ल्यू टाइप था। मैं तो ओ जी डब्ल्यू तो किसी को बोलता नहीं, मैं तो बोलता हूँ वो तो पूरे टेररिस्ट हैं। उसको पकड़ा था एंड उसकी जब मिलिट्री ट्रीटमेंट और जो भी ट्रीटमेंट हुआ होगा, उसने आके बोला कि साहब वो तो दो तीन बारी पहले भी ऊपर नीचे कर चुका है और वो एलईटी के एलईटी के लिए काम करता था और एलईटी के के जितने भी टेररिस्ट हैं उनको असिस्टेंस करता था और उनके लिए एक बेसिकली गाइड था।
ये भी पता चला कि उसने एक पर्टिकुलर सेक्टर जहाँ पर वो रिलीज नहीं हुआ है, बट उस पर्टिकुलर सेक्टर में ये वहाँ से आया है और उस जगह की वहाँ पर ऑब्वियसली अभी Indian Army एक्शन में होगी, उस जगह में जो भी वल्नरेबिलिटीज है उसको कवर करने के लिए। इसने ये भी बताया कि भाई वो पीओजेके के किसी बस स्टैंड में चार टेररिस्ट से मिला, जहाँ पर उसको बताया गया कि वो ही लोग अभी वापस इस तरफ आएंगे और उसी की रिकॉनेसेंस करते करते जब वो इस तरफ भारत की तरफ आया वहाँ पर वो पकड़ा गया। तो जैसे जैसे अगर आप देखिए एक, एक ओ जी डब्ल्यू है और कितने सारे अभी और पकड़े गए हैं, कम से कम नहीं तो ढाई सौ तीन सौ जब से रियासी का अटैक हुआ था तब से ढाई सौ तीन सौ बंदे उठाए गए हैं, सबकी ऑब्वियसली ट्रीटमेंट अच्छी सी हुई होगी तो काफ़ी इंटेलिजेंस आई होगी। एंड द शेयर फैक्टर अगर आप एक चीज़ देखें कि भैया ये जो जम्मू कश्मीर के LOC के ऊपर जो भी कंस्ट्रक्शन के प्लान जो थे पाकिस्तानी आर्मी के, उसकी इंटेलिजेंस हमारे पास पहले ही थी। दैट टेल्स यू कि हमारा एक जो नेटवर्क है वो प्रीटी मच अभी वापस आ रहा है और जिस तरह से पहले था जो एक स्ट्रॉन्ग नेटवर्क था वो अभी सेट है। एक चीज़ हमको और सोचनी पड़ेगी कि भाई पाकिस्तान का एक नज़रिया रहेगा कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ LOC पे थोड़ा सा गर्मा गर्मी करते रहिए, ताकि भारत एक तो LOC की तरफ है, दूसरा बांग्लादेश की तरफ है। जैसे मैंने आपको सुबह के अपडेट में बताया कि बांग्लादेश ने काफ़ी हद तक वहाँ, वहाँ पाकिस्तान से एमुनिशन मंगाई है और ऑफकोर्स एक चाइनीज़ फ्रंट भी है। चाइनीज़ का एक सीनियर जनरल ली चाओ मिंग करके आए थे अभी पाकिस्तान, वो आसिम मुनीर से मिले और जहाँ तक की रिपोर्ट्स आ रही हैं कि भाई वहाँ पर LOC के ऊपर भी बात की गई है। LOC पे देखिए चाइनीज़ का क्या इंटरेस्ट है, बिकॉज चाइनीज़ ने थोड़े टाइम पहले पाकिस्तानियों को वहाँ पर बंकर बना के दिए, कम्युनिकेशन इक्विपमेंट लगा के दी, यहाँ तक कि वो जो फाइबर केबल्स और ये सब भी लगा के दिए हैं और थोड़ा सा स्ट्रेंथन करा है LOC के स्ट्रक्चर को पाकिस्तान के।
अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद। जय हिंद।
ये चाइना का इंटरेस्ट ये है कि भाई कहीं ना कहीं भारत को एक वो जो यू नो स्प्लिट फ्रंट बना के हमेशा रखो ताकि भारत कुछ नफेरियस एक्टिविटी चाइना के साथ ना कर सके। पाकिस्तान इस टाइम पे अमेरिका की गोदी में जाके बैठा हुआ है, लेकिन फिर भी चाइनीज़ के साथ भारत के अगेंस्ट में काम करने में अमेरिका को कोई भी धेले की प्रॉब्लम नहीं है।